Welcome to Eklavya study point and I am Sachin. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूं, और वो ये है कि आप class 12th में अगर आए हो 11 से अभी, ठीक है, और अगर आप हिंदी सब्जेक्ट के प्रेपरेशन को लेके कंफ्यूज्ड हो या आप इस वहम में हो कि हिंदी को हल्के में लेते हैं और लास्ट में पढ़ लेंगे बोर्ड एग्जाम के, तो आप उन्हीं बच्चों में से हो जो कि 99% बच्चे इस टाइम पे गलती कर रहे हैं जो कि 11 से 12th में आते हैं, और ये पूरे साल गलती जारी रहती है। और इसका पछतावा कब होता है? जब आपका एग्जाम जो है वो ज़्यादा अच्छा नहीं जाता। और बाकी की जो बातें हैं मैं आपको अंदर बताता हूँ। तो उससे पहले आपको बता दूं कि आप मुझे Instagram पे मैसेज भेज सकते हैं, अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो आप आके मुझसे पूछ सकते हैं, मुझे जैसे ही टाइम मिलेगा मैं रिप्लाई करने की कोशिश ज़रूर करूंगा। और उससे पहले आपको बता दूं कि हम कौन-कौन से सब्जेक्ट्स को पढ़ाते हैं अपने चैनल पे। तो हम हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में ही पढ़ाते हैं। History, pol science, geography, home science, Hindi elective और कोर दोनों ही पढ़ाते हैं। इंग्लिश, फिजिकल एजुकेशन, सोशियोलॉजी, ठीक है, टूरिज्म हमने स्टार्ट कर दिया है। सो इस तरीके से ये है। अब मैं आपको बता दूं कि आपकी जो बुक्स हैं, आप में से कुछ, आप में से कुछ स्टूडेंट्स के पास antra और antral होगी, तो कुछ के पास aroh और vitan होगी। तो मैंने दोनों का ही सिलेबस पूरा करवा रखा है। अब इसमें हिंदी में गलती क्या करते हैं बच्चे कि एक तो आपको पता है कि अब आपका टर्म वाइज सिस्टम नहीं है भाई, अब आपका एनुअल एग्जाम है। एनुअल एग्जाम का मतलब है आपका बड़ा सिलेबस आएगा और आपको वही 3 घंटे में अपना पेपर लिखना है, तो इसके लिए पढ़ना तो पड़ेगा भाई आपको। और हिंदी सब्जेक्ट जो है आपकी परसेंटेज में आपको बूस्ट दिला सकती है। अगर आप अपने बेस्ट 4 की परसेंटेज लेके किसी कॉलेज में जाते हो या बेस्ट 5 की भी अगर आप निकालते हो, अगर आपको टॉपर बनना है, तो उसमें आपकी हिंदी सब्जेक्ट भी तो ऐड होगा उसके अंदर, ठीक है। तो जो हिंदी सब्जेक्ट है वो आपको टॉपर तो बनाता ही है, साथ साथ आपको और भी अपॉर्चुनिटीज देगा, आपकी परसेंटेज को बूस्ट करेगा। तो इसके लिए हिंदी को आप बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। 11th तक तो भाई चल जाता है क्योंकि आपको पास होना होता है वहां पे, लेकिन 12th में आपको परसेंटेज के लिए आप यहाँ पे पढ़ते हो 12th में। तो antra, antral, अभिव्यक्ति और माध्यम दोनों बच्चों के लिए सेम है, तो मैंने ये भी करवा रखी है। आपको क्या करना है कि बस इसके चैप्टर के एक्सप्लेनेशन वीडियो को देखना है, ठीक है। इसके अलावा आपको एनसीईआरटी को छूने तक की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप चैप्टर एक्सप्लेनेशंस की वीडियो को देखना। अब ये सारी वीडियोस आपको कहाँ मिलने वाली हैं, ये जो वीडियो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम आपको सारे लिंक प्रोवाइड करवाएंगे। वहां पे आपको antra, antral, aroh, vitan, अभिव्यक्ति और माध्यम, सारी वीडियोस के लिंक आपको हम प्रोवाइड कर देंगे। बस आपको क्लिक करना है और देखना स्टार्ट कर देना है। हो सके तो उसके नोट्स लिख लेना, क्योंकि हिंदी को भी देखो भाई 12th में आए हो तो हिस्ट्री, पोल साइंस, ज्योग्राफी जो भी आपके मेन मेन सब्जेक्ट है उसके साथ आपको लैंग्वेज सब्जेक्ट के भी नोट्स बनाने पड़ेंगे। ऐसे काम नहीं चलेगा कि आप लास्ट में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर रट के जा रहे हो, क्योंकि यहाँ पे वो टेक्निक नहीं चलेगी। यहाँ पे अगर आपको नंबर लेने हैं, परसेंटेज लेनी है, तो पढ़ना पड़ेगा आपको थोड़ा सा। सो इस तरीके से। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं हम आपको एग्जाम टाइम पे प्रोवाइड करवा देते हैं, और हमने हर साल ये क्वेश्चंस प्रोवाइड करवाए हैं और हर साल हमारे चैनल से टॉपर्स निकलते हैं। तो अगर आप हमारी बात पे बिल्कुल वैसा ही अमल करोगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। और यही 99% बच्चे गलती करते हैं कि वो हिंदी को हल्के में लेते हैं और लास्ट में पढ़ते हैं, और लास्ट में तो भाई आप निपटा नहीं पाओगे पूरे साल का सिलेबस, ये तो आप भी समझ सकते हो, ठीक है। तो जो हम अपनी तरफ से बता सकते हैं आपको, जो आपके भलाई की बात हो वही बता रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं।
और इसके अलावा सैंपल पेपर जो है वो आपका जैसे ही आ जाएगा, मैं उसको बहुत ही अच्छे तरीके से पूरा एनालाइज करवा दूंगा कि कितने क्वेश्चन आएंगे आपके, कैसे आपको अटेम्प्ट करना है पेपर। एग्जाम टाइम पे जो गाइडेंस होगी वो पूरी हमारी तरफ से आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाएगी यहीं इसी चैनल पे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर कर ही दें। और इसके अलावा जितने भी और सब्जेक्ट्स हैं इनकी वीडियोस भी आप देखिए, मैं हर सब्जेक्ट की सब्जेक्ट वाइज पूरी आपको प्रिपरेशन की वीडियोस बना के दे रहा हूँ, ठीक है। हिंदी की, इंग्लिश की, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सभी की वीडियो आ चुकी है और आने भी वाली है जो नहीं आई, ठीक है। सो आप प्लीज इन वीडियोस को केयरफुली देखें। और आपको बता दूं कि आप वीडियोस के अंदर जो बताए गए जितना भी कंटेंट है उसको अपने नोट्स की बुक में, मतलब यहाँ जो आपके पास कॉपी है उसमें लिख सकते हैं। उसके अलावा आप हमारी वेबसाइट से भी नोट्स रीड कर सकते हैं, ठीक है। W W W dot Eklavya study point dot com हमारी वेबसाइट है। यहाँ पे क्या है कि आप कभी भी जाके अपने नोट्स को पढ़ सकते हो। सब्जेक्ट को क्लिक करो, क्लास को क्लिक करो और उसके बाद चैप्टर कोई भी खोल के आप उसको पढ़ सकते हैं। तो इससे क्या है कि आपका फायदा हो जाएगा, ज़्यादा आपको गाइड कुंजी वगैरह के चक्कर में नहीं फंसना पड़ेगा। और जो हमारी वीडियोस हैं अगर आप वो पूरे साल फॉलो करते हो तो भाई बिना ट्यूशन के टॉपर आप बन सकते हो। जैसे कि मैं अपने टाइम पे बना था, मैंने कोई ट्यूशन नहीं लिया था। और इसी के साथ साथ जो हमारे और भी बच्चे होते हैं हर साल जो सरकारी स्कूल से पढ़ते हैं या प्राइवेट स्कूल से पढ़ते हैं, वो बिना किसी ट्यूशन के सिर्फ इन्हीं वीडियोज़ के सहारे टॉपर बनते हैं, यहाँ तक कि दिल्ली टॉपर भी बनते हैं। तो अभी आपके ऊपर है कि आप कैसे कंटेंट को यूटिलाइज करते हो, ठीक है। अब क्योंकि हम आपको सिर्फ गाइड कर सकते हैं, आगे जितना भी काम है वो स्टूडेंट के ऊपर होता है। तो हिंदी को हल्के में नहीं लेना है। इसके अलावा जो बाकी सब्जेक्ट्स हैं उनकी प्रिपरेशन जो स्ट्रेटजी है वो जल्दी ही आने वाली है। और आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और जितनी भी आपको गाइडेंस की जरूरत होगी वो हम आपको देते रहेंगे समय समय पर, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कर देंगे। और कमेंट करके आप ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी, एंड ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को आप शेयर कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद।